हेलो दोस्तों, sociology Classes में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है education, nation building, state and ideology. ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है जहां पर किसी भी नेशन का Nation-building process के बारे में हम जानेंगे और यहाँ पर किस तरीके से अलग-अलग तरीके का आइडियोलॉजी क्रिएट किया जाता है एक नेशन के नेशन के अंदर Education के ज़रिए। ये सारी चीज़ें आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो हम पहले देख लेते हैं कि आज के क्लास में हम मेनली कौन सी कौन सी टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। हम पहले देखेंगे Education and nation building, यानी कि Nation-building क्या होता है और Nation-building में Education का किस तरीके का रोल होता है। फिर देखेंगे role of history in nation building, हमारा इतिहास किस तरीके से Nation-building process में अपना योगदान देता है, इसके बारे में जानेंगे। फिर देखेंगे role of education in nation building, यानी कि Education किस तरीके से एक नेशन को आगे बढ़ाता है, उसका क्या अलग-अलग डायमेंशंस है, ये सारे चीज़ों के बारे में जानेंगे। फिर Nation-building in India के बारे में जानेंगे, यानी कि इंडिया में किस तरीके का Nation-building का प्रोसेस चलाया जाता है, इसका हिस्ट्री, इसका फ्रीडम स्ट्रगल को किस तरीके से यूज़ कर किया जाता है Nation-building process में। और फिर देखेंगे India and Pakistan nation building process. यहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान का फ्रीडम स्ट्रगल सेम है, लेकिन फिर भी ये दोनों जगहों पर अलग-अलग तरीके का फ्रीडम स्ट्रगल का कहानी बताई जाती है, क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग आइडियोलॉजी क्रिएट करने की बात की जाती है हर अलग नेशंस में। इस वजह से इसको भी हमें समझना ज़रूरी है अगर हमें Nation-building process को समझना है। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. इस चैनल पे आपको sociology रिलेटेड सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट्स हैं, आप लोग अगर प्लेलिस्ट से स्टडी करोगे तो आप लोगों को चीज़ें ढूंढने में आसानी होगी। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। पहले हम जानते हैं कि ये Nation-building क्या होता है। Nation-building एक ऐसा कोई बात नहीं है कि जहाँ पर हम सिर्फ बिल्डिंग्स की बात कर रहे हैं, बड़े-बड़े इमारतों की बात कर रहे हैं। नहीं, Nation-building एक नेशनल आइडेंटिटी को तैयार करने की बात की जाती है। यहाँ पर किस तरीके से एक आइडियल सिटीजन को तैयार किया जाएगा, एक आइडियल सिटीजन किस तरीके से होगा, इसके बारे में उसको बताया जाता है। यहाँ पर Nation-building में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एजुकेशनल सिस्टम। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में मेनली महात्मा गांधी को ही आइडियल एक सिटीजन मानते हैं और महात्मा गांधी का जो भी आइडियाज़ है, उनका रहन सहन, उनका अहिंसा का रास्ता, ये सारे चीज़ों को सिटीजन में या फिर जो बच्चे हैं उनमें इम्पोज किया जाता है ताकि वो एक आइडियल सिटीजन बन सके। इसी तरीके का अलग-अलग देश में अलग-अलग तरीके का चीज़ें देखी जाती है। हर देश का अलग-अलग Nation-building का प्रोसेस होता है।
यहाँ पर Nation building के प्रोसेस में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है हमारा एडुकेशनल सिस्टम। यहाँ पर एडुकेशनल सिस्टम जो है वो स्टेट के ज़रिए या फिर डोमिनेंट सेक्शन ऑफ सोसाइटी के ज़रिए अपना पावर इम्पोज करता है लोगों के ऊपर। किस तरीके का Education होगा ये स्टेट ही डिसाइड करता है ताकि वो एक आइडियल सिटीजन तैयार कर सके। हम अगर Education सिस्टम की बात करें तो ये हमारा मेनली सेकेंडरी सोशलाइजेशन का प्रोसेस को देखता है। हमारा जो प्राइमरी सोशलाइजेशन का प्रोसेस है वो हम फैमिली से पाते हैं। हमारा फैमिली पहला सोशलाइजेशन हमें देता है, हमें सारी चीज़ें समझाता है कि हमारा सोसाइटी किस तरीके से रन करता है, ये सारे चीज़ें हम फैमिली से पाते हैं। और जो हमारा सेकेंडरी सोशलाइजेशन है, हम सोसाइटी को किस तरीके से समझेंगे इसको हमें समझाता है हमारा एडुकेशनल सिस्टम। इस वजह से एडुकेशनल सिस्टम जो है एक देश का कैरेक्टर बिल्डिंग, फिर वैल्यू Education, सिटीजनशिप ट्रेनिंग और पेट्रियटिज्म को समझाता है और ये सारे चीज़ों को फुलफिल करने में मदद करता है। इस वजह से अगर किसी भी नेशन का एडुकेशनल सिस्टम अच्छा हो तो वहाँ पर कैरेक्टर बिल्डिंग अच्छा होता है और वो नेशन अपना जो आइडियोलॉजी है, ग्रोथ प्लान्स है, इसको अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकता है। अब देखते हैं role of history in nation building. Nation building में इतिहास का किस तरीके का रोल रहता है। हम अगर हिस्ट्री की बात करें, हिस्ट्री एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है किसी भी Nation building की प्रोसेस में। इस वजह से हिस्ट्री को जो भी देश अच्छी तरीके से कंट्रोल कर पाता है वही देश ज़्यादा आगे बढ़ता है। हिस्ट्री के ज़रिए ही लोग आइडियोलॉजी क्रिएट करते हैं कि हमारा आइडियल सिटीज़न किस तरीके से होगा, हमारा फ्रीडम स्ट्रगल किस तरीके से रहा है, ये सारे चीज़ें हमें हिस्ट्री ही बताता है। इस वजह से एडुकेशनल सिस्टम में अगर लोगों तक, लोगों में कंट्रोल लाना है तो हमें Education सिस्टम के ज़रिए ही लाना होगा। इस वजह से Education एक ऐसा टूल है जिसके द्वारा लोगों को कंट्रोल किया जाता है और लोग किस तरीके से अपने आप को बनाएंगे, आइडियल सिटीज़न बनाएंगे, ये सारे चीज़ें हमें Education सिस्टम ही बताता है। यहाँ पर जो भी ऑफिशियल और लेजिटिमेट नॉलेज है वही हमारे स्कूल्स में पढ़ाए जाते हैं। इस वजह से हमारा जो हिस्ट्री है, हिस्ट्री को पहले हमें जो भी स्टेट है या फिर डोमिनेंट सेक्शन है वो हिस्ट्री को इस तरीके से तैयार करते हैं ताकि वो एक वेस्टेड इंटरेस्ट फुलफिल कर सके, यानी कि जो भी स्टेट का इंटरेस्ट है उसको फुलफिल कर सके।
इस वजह से बहुत बार ऐसा देखा गया है कि हमारा हिस्ट्री को थोड़ा तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता है स्टूडेंट तक। जो ओरिजिनल हिस्ट्री है उसको फुल्ली ना बता के उसमें से कुछ पोर्शन जो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, जो Nation-building process में इम्पॉर्टेंट है, उसको चुना जाता है ताकि वो बातें लोगों तक पहुंचाई जाए और वही लोग विश्वास करें और उसके ज़रिए एक अच्छा नेशन तैयार हो। यहाँ पर Nation-building का जो प्रोसेस है, Education का जो रोल है Nation-building process में, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। हम अगर इंडिया की बात करें तो यहाँ पर पोस्ट कॉलोनियल पीरियड को ही अपना Nation-building process में यूज़ किया गया है और अच्छा सिटीज़न बनाने के लिए ये कॉलोनियल हिस्ट्री को यूज़ किया गया है। यहाँ पर national educational policy, curriculum, text book, pedagogy, ये सारे चीज़ें एक नेशन को तैयार करता है। अगर ये सारे चीज़ें अच्छी तरीके से तैयार हो, पॉलिसीज अच्छी तरीके से हो, करिकुलम, टेक्स्ट बुक, ये सारे चीज़ें अच्छी तरीके से हो तो एक अच्छा सिटीज़न हमारा तैयार होता है। लेकिन अगर ये सारे चीज़ें अच्छा नहीं हो तो हम अच्छा सिटीज़न नहीं पाएंगे और लोगों का कैरेक्टर अच्छी तरीके से बिल्ड नहीं हो पाएगा। इस वजह से ये educational policies, curriculum, text book, ये सारे चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे Nation-building process के लिए। और जो भी ऑफिशियल नॉलेज होता है, यानी कि जो सिलेक्ट किया जाता है, जो हिस्ट्री सिलेक्ट किया जाता है, ये ऑफिशियल नॉलेज ही हमारा स्कूल्स प्रोवाइड करती है। यही स्कूल्स हमारा वाइडर नेशनल गोल को फुलफिल करता है, यानी कि स्कूल्स के ज़रिए ही हमारा नेशन तक, बाकी लोगों तक हमारा हिस्ट्री को पहुंचाया जाता है और एक आइडियल सिटीज़न को तैयार किया जाता है। इस वजह से एजुकेशनल सिस्टम पे कंट्रोल होना बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी नेशन के लिए। अगर अच्छा एजुकेशनल सिस्टम के ऊपर कंट्रोल हो तभी एक अच्छा सिटीज़न बनेगा और उस देश का कैरेक्टर बिल्डिंग भी अच्छा होगा। अब देखते हैं role of education in nation building. Education का किस तरीके से रोल है हमारा Nation-building process में। हम बहुत ही अलग-अलग तरीके का रोल देख सकते हैं। हम देखते हैं building human capital, fostering social cohesion, promoting civic engagement, advancing scientific and technological process, fostering national identity. ये सारे चीज़ें हम देखते हैं Education में। Education किस तरीके से Nation-building में रोल प्ले करता है। हमारा पहला जो है बिल्डिंग ह्यूमन कैपिटल, यानी कि जो भी नॉलेज, स्किल्स, ट्रेनिंग है, ये सारे चीज़ें Education ही प्रोवाइड करता है, जिसके वजह से लोग प्रोडक्टिव होते हैं, ह्यूमन कैपिटल ज़्यादा बढ़ता है और किसी भी नेशन का डेवलपमेंट होता है। फिर होता है हमारा फोस्टरिंग सोशल कोहेशन, यानी कि लोगों के बीच में एकता होना बहुत ज़रूरी है किसी भी देश में। इस एकता को ही बनाता है हमारा Education. Education सिस्टम हमारा अंडरस्टैंडिंग स्किल, लोगों को टॉलरेट करना और डाइवर्सिटी को रेस्पेक्ट करना सिखाता है, ताकि सारे लोग एक साथ एकजुट होकर रहे और देश में एकता बनी रहे और शांति भी कायम हो। फिर एजुकेशनल सिस्टम करता है प्रमोटिंग सिविक एंगेजमेंट, यानी कि जो भी लोग हैं वो पॉलिटिकल पॉलिटिकली पार्टिसिपेट करे और अपना जो सिविक लाइफ है उसको अच्छी तरीके से जिए। यहाँ पर एजुकेशनल सिस्टम हमें नॉलेज और स्किल्स प्रोवाइड करती है हमारे पॉलिटिक्स के लिए और हमारा पॉलिटिकल लाइफ के लिए कि पॉलिटिक्स किस तरीके से होता है, ये सारे चीज़ें हमें Education ही बताता है। फिर होता है advancing scientific and technological process, यानी कि हमारा जो साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल नॉलेज है ये हमें Education ही प्रोवाइड करता है, जिसके वजह से रिसर्च होता है, इनोवेशन होता है। ये सारे रिसर्च और इनोवेशन के वजह से हमारा हेल्थ केयर सिस्टम इम्प्रूव होता है, हमारा लिविंग स्टैंडर्ड भी चेंज होता है और हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा होता है। इस वजह से Education का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर होता है हमारा फोस्टरिंग नेशनल आइडेंटिटी। हमने थोड़ी देर पहले बात की थी कि हमारा हिस्ट्री किस तरीके से नेशनल आइडेंटिटी बनाता है। यही Education का मेन पर्पस होता है कि एक नेशनल आइडेंटिटी तैयार करना, जहाँ पर हिस्ट्री, लैंग्वेज और कल्चर को इम्पोर्टेंस दी जाए। यहाँ पर लोगों में एक प्राइड का सेंस तैयार करना अपने देश के लिए, यानी कि हमारा देश महान है, इस तरीके का एक सेंस क्रिएट करना और कंट्री का जो हेरिटेज है ये सारे चीज़ों को प्रिजर्व करना Education का मेन मकसद होता है। इस वजह से Education बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे Nation-building process में। अब देखते हैं nation building in India. India में किस तरीके का Nation-building होता है। हम जब इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया का हिस्ट्री बहुत ही लंबा है। यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने इंडिया को शासन किया है, इंडिया को ऑप्रेस किया है। यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो है हमारे अंग्रेज, जो है कॉलोनियल रूलर्स। ब्रिटिशर्स ने हमारे इंडिया को 200 सालों तक ऑप्रेस किया है। यहाँ पर 200 सालों तक इंडिया को शासन करते हुए बहुत सारे लूट मार की है। ये सारे हिस्ट्री ही हमारा Nation-building का मेन पर्पस होता है। यहाँ पर कॉलोनियल हिस्ट्री को ही, इंडिया में कॉलोनियल हिस्ट्री को ही मेन रखकर नेशन, नेशनल आइडेंटिटी और नेशन हुड को कॉन्स्ट्रक्ट किया जाता है। यहाँ पर इंडिया में कॉलोनियल हिस्ट्री को पढ़ाया जाता है, यहाँ पर कॉलोनियल एक्सप्लॉयटेशन को समझाया जाता है कि किस तरीके से ब्रिटिशर्स ने इंडिया को एक्सप्लॉइट किया था और इंडिया का नेशनल आइडेंटिटी तैयार करने की बात करते हैं। यहाँ पर इंडिया का जो भी लोग हैं उनको सिटीजन बनाने में पोस्ट कॉलोनियल हिस्ट्री को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है कि किस तरीके से लोगों ने बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल करके हमारे लिए फ्रीडम लाए थे। इस फ्रीडम किस तरीके, किस वजह से आया है, लोगों ने किस तरीके का स्ट्रगल किया है, प्रॉब्लम्स फेस की थी, ये सारे हिस्ट्री ही हमारा इंडिया का मेन बेसिस है जो Nation-building process में यूज़ होता है। यहाँ पर जो सिटीजनशिप बिल्डिंग का जो मैकेनिज्म है ये हमारा फ्रीडम स्ट्रगल के द्वारा ही तैयार होता है। किस तरीके से हमने फ्रीडम पाई है इसको ही सामने रखते हुए हमारा Nation-building का प्रोसेस तैयार होता है। फिर अगर हम इंडिया की बात करें तो हम इंडिया में जो भी सोशलाइजेशन का प्रोसेस है ये मेनली फ्रीडम स्ट्रगल के इर्द गिर्द ही घूमता है कि हमारा जो भी फ्रीडम मूवमेंट्स में जो भी लोगों ने हिस्सा लिया है, गांधी जी, फिर नेताजी, फिर भगत सिंह, ये सारे लोगों ने अपना जो योगदान दिया है ये सारे चीज़ों को लोगों तक पहुंचाया जाता है। जो भी यंगर जनरेशन है उसमें एक एटीट्यूड और बिलीफ तैयार की जाती है अपनी देश के प्रति कि देश के प्रति किस तरीके से अपनी जान भी अगर निछावर करनी हो, किस तरीके से देना है, ये सारे चीज़ें यंगर जनरेशन तक पहुंचाई जाती है ताकि सोसाइटी में आइडियल सिटीजन्स तैयार हो। यहाँ पर जो स्कूल्स है इनका रोल बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये स्कूल्स ऑफिशियली अप्रूव्ड जो नॉलेज है ये नॉलेज को अपने बच्चों तक तो पहुंचाती है। ये जो नॉलेज है पहुंचाई जाती है ये एक नेशन का बहुत ही इम्पोर्टेंट एक पार्ट है, Nation-building process का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर अगर हम इंडियन हिस्ट्री की बात करें, इंडियन हिस्ट्री में मेनली 1919 से लेकर 1947 तक गांधीयन ईरा की बात की जाती है। जो भी गांधीयन ईरा है वहाँ पर किस तरीके से इंडियन नेशनलिस्ट स्ट्रगल हुआ था, वहाँ पर किस तरीके से गांधी जी ने अपना योगदान दिया था, उनका पर्सनैलिटी किस तरीके का है, उनका एक्टिविटीज़, उनका क्या आइडियोलॉजी रहा है, ये सारे चीज़ें हमें बताई जाती है। ये सारी चीज़ें हमारे Education सिस्टम में दी जाती है। हमारे टेक्स्ट बुक्स में गांधी जी का पर्सनैलिटी और आइडियाज़ के बारे में बहुत ज़्यादा बात की जाती है। यहाँ पर हम अगर इंडिया की बात करें तो लोगों को नॉन वायलेंस और ट्रूथ के बारे में बताया जाता है कि हम किस तरीके से नॉन वायलेंस और ट्रूथ के ज़रिए एक अच्छा नागरिक बन सकते हैं और हमारे Nation-building process में अपना योगदान दे सकते हैं। अब देखते हैं India versus Pakistan nation building process. यहाँ पर हम अगर इंडिया और पाकिस्तान की बात करें तो ये दोनों देश 1947 में आज़ाद हुए थे और इन दोनों देश का फ्रीडम स्ट्रगल सेम है, लेकिन ये दोनों देश अपनी अपनी नज़रिए से अपना जो हिस्ट्री है, हिस्ट्री को थोड़ा बहुत चेंज करके प्रेजेंट करते हैं अपने बच्चों तक या फिर अपनी सिटीजन्स तक।
यहाँ पर अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में मेनली 1947 तक जो फ्रीडम स्ट्रगल है, 1947 में जो हमने इंडिपेंडेंस पाई है, ये इसको एक बहुत ही ग्रेट अचीवमेंट की तरह पेश किया जाता है। यहाँ पर जो लोगों ने अपना बलिदान दिया, अपना योगदान दिया, किस तरीके से लोगों ने जान गंवाई थी, ये सारी चीज़ों के बारे में बात की जाती है। और यहाँ पर अगर हम इंडियन, इंडिया की बात करें तो यहाँ पर बताई जाती है कि किस तरीके से इंडिया डिवाइड हुआ है। इंडिया में एक्सप्लेन किया जाता है कि किस तरीके से इंडिया और पाकिस्तान डिवाइड हुआ। यहाँ पर फ्रीडम स्ट्रगल की बात की जाती है और अचीवमेंट की बात की जाती है। लेकिन हम अगर ऑपोजिट में पाकिस्तान की बात करें तो वहाँ पर नेशन स्टेट किस तरीके से शुरुआत हुई थी इसके बारे में बात की जाती है। वहाँ पर फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में ज़्यादातर बात की नहीं जाती है। वहाँ पर मेनली उनका जो नेशन स्टेट है वो किस तरीके से बिगिन हुआ था उसके बारे में बात की जाती है। वहाँ पर कहानियाँ इस तरीके से तैयार होती है कि किस तरीके से ये जो इंडिया पाकिस्तान का डिवीजन हुआ था इसको बनाया गया था, इसको किस तरीके से इम्प्लीमेंट किया गया था, इसके बारे में डिस्कस की जाती है। इस वजह से आप लोग देख सकते हो इंडिया और पाकिस्तान का जो फ्रीडम स्ट्रगल है ये दोनों सेम है, लेकिन अपने अपने देश के आइडियोलॉजी को फुलफिल करने के लिए अपने अपने देश में अलग-अलग तरीके से हिस्ट्री के बताया जाता है। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है ये जो सेम पार्टीशन का इवेंट है इसको दो देशों में अलग-अलग तरीके से डिफरेंट लाइट में पेश किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर Nation-building आइडियोलॉजीज की बात की जाती है कि हर देश में अलग तरीके का किस तरीके का आइडियोलॉजी होगा, लोग किस तरीके का आइडियल सिटीजन बनेंगे, इसके बारे में इसके हिसाब से ही अपने हिस्ट्री को बताया जाता है। ये दोनों देश अपने अपने Nation-building process के लिए, Nation-building आइडियोलॉजी के लिए अपने हिस्ट्रीज को इस तरीके से बताते हैं। यहाँ पर हर देश अपना नेशनलिज्म को कायम रखना चाहता है और नेशनलिज्म को कायम रखने के लिए Education का हेल्प लेता है। Education के मदद से हर देश अपना आइडियल सिटीजन तैयार करने की कोशिश करता है और देश को एक आइडियल स्टेट प्रोवाइड करने की कोशिश करता है ताकि वो देश के लिए अपनी जान भी दे सके और देश के लिए हर संभव प्रयास कर सके देश के डेवलपमेंट के लिए। तो आज का क्लास मैं यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। आ-, आशा करता हूँ ये जो Nation-building और Education के ऊपर क्लास है ये आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर क्लास पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।